खबर हनुमानगढ़ से। पीलीबंगा में सूरतगढ़ रोड पर मिस्त्री मार्केट में हादसा। वेल्डिंग के दौरान फ्लूट फ्यूल टैंक फटा, जलने से युवक की मौत हो गई। खबर हनुमानगढ़ के पीलीबंगा से है, जहां कस्बे के सूरतगढ़ रोड स्थित मिस्त्री मार्केट में एक ट्रक का फ्यूल टैंक फटने से युवक की जलकर मौत हो गई। आपको बता दें कि मृतक युवक वाहनों की डेटिंग पेंटिंग का काम करता था। वह गुरुवार शाम को एक ट्रक के फ्यूल टैंक की वेल्डिंग कर रहा था। इस दौरान अचानक वेल्डिंग की मशीन का अर्थ कनेक्शन हो गया और ट्रक का फ्यूल टैंक धमाके के साथ फट गया। फ्यूल टैंक के फटने के साथ ही युवक की मौत हो गई। धमाका इतना तेज था कि इसकी आवाज कस्बे में दूर दूर तक सुनाई दी। तेज धमाके की आवाज के साथ ही लोग घटनास्थल पर एकत्र हो गए। मौके पर पहुंचे पुलिस दल ने युवक के शव को सरकारी अस्पताल की मोर्चरी में रखवाया। कस्बे के वार्ड सात का युवक लखवीर सिंह उर्फ लखा कस्बे में मिस्त्री मार्केट स्थित मठाड़ू डेटिंग पेंटिंग वर्कर्स का संचालक था। वह यहाँ अपने पिता पालाराम मठाड़ू के साथ कामकाज संभालता था। गुरुवार को सामान्य दिनों की तरह कामकाज में जुटा था। इसी दौरान एक ट्रक चालक ने उसे ट्रक के फ्यूल टैंक में वेल्डिंग के लिए कहा। लखबीर सिंह ने शाम को फ्यूल टैंक की वेल्डिंग शुरू की। वह ट्रक के नीचे लेटकर फ्यूल टैंक की वेल्डिंग कर रहा था। इसी दौरान वेल्डिंग मशीन का अर्थ हो जाने से तेज धमाका हुआ और हादसे में लखबीर सिंह की मौत हो गई। हादसा इतना भयंकर था कि धमाके के साथ ही लखबीर सिंह का सर फट गया। शव को पीलीबंगा के सरकारी अस्पताल की मोर्चरी में रखवाया गया है। लखबीर सिंह विवाहित था। उसके परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। हादसे के समय युवक लखवीर का पिता पालाराम भी दुकान पर ही काम कर रहा था। इस तरह अचानक टैंक फटने से बेटे की मौत को पिता सहन नहीं कर पाया और मौके पर ही बेहोश हो गया। उसे तुरंत अस्पताल ले जाया गया, जहां उसका उपचार किया जा रहा है।